असलाम नोगे दोस्तों मैं बाल बलोच और आप देख रहे हैं बलोच अलिकॉम दोस्तों आए देन हर रसीवर का न्यूज सौफ्टर अपकरेड़ हो रहा है तो किसी में फ्री आई पीटीवी आपको मिल रही है सेक्समाद की तो किसी में आपको वन येर का डीयस केम मिल रहा आप रहे हैं फिर आपको तो आपको नियू से मेनद करना पड़ती है उसी दरा की बंती भी नहीं है भर आपके पीछे वेडियो की डिरा कि नियूज और वो गया तो आपने रसीवर के बैक आपको सेव करके रखना है ताकि आप सौफ़ट्टर अपक्रेड़ करने के बाद फिर उसको लिस्ट को दुबारा इंस्टॉल करेंगे और आपके मुकमाल एट उजट जितने भी चैनल की लिए सी वो दुबारा आ जाएगी तो पढ़ दें दोस्तो वीडियो की जाने आपको स्कीन पर जाके दिखाता हूं किस तरह आपने रसीवर की सेटिंग में जाके अप सबसे पहले आपने चैनल दिखा देता हूं अब को यह टोटल 28 चैनल है मेरे 68 डिगरी के हैं यह आप लें देख लेने हैं जो भी है लेस्टव आपके सामने है सबसे पहले आपने पलाग देन यूस्वी कर लेना है यह मैं पला यूस भी लगा लेता हूं तो हैस फाउंड यापके सामने यो यही ऐख करना है तो इधर आपको दोस्तों दो अप्शन है एक सेव ऐसाम मतलब होता है कि आप मुकमल अगर आपके पास इसी किसम का सेवर है 15.06 वाला है किसी दोस्ट के पास आपको यही डेटा आप उससे बेजना चाते हैं तो सेव फलेश करके रख सकते हैं 4 MP की फैल बनेगी सेव फलेश पे तो जो आज का हमारा मकसद है वीडियो बनने का वह सेव डीबी का सेव डेटा बेस का सिर्फ आपकी चैनल लिस्ट इतर सेव होगी यह ज्याद स्यादा 60 KB की फैल बनेगी सिर्फ 60 KB की तो आपने यह बिल्यू नीला बटन दबा देना है 5-7 सेकंड लेगा डेटा सेव सेविंग में जब यह डेटा सेव हो जाएगा तो लिस्ट इसकी बिन फैल में आटोमेटक यूएसबी में आटोमेटक नीचे आ जाएगी तो वह मैं आके दिखा देता हूं यह सेव हो गया और आखरी पर 28 है कंडाना है चीडिका तो फैक्ट्री रिसेट करते हैं रेसीवर को और यह लेस्ट दुबारा बैक अब करेंगे इसका यह स्टोर हो गया है दोस्तों कोई भी चैनल नहीं है एम्टी डेटा बेस है यह आपके सामने कोई लेस्ट नहीं है अगर चैनल पर कर अप्ग्रेट पर चाहें यूएस्बी में जाएं और वही फैल सेलेक्ट करें जो हमने फैल बनाई थी डीवी वाली 61 के भी ही स्टे ओके कर देना है दस से पंद्रा सेकिट लगाएगा आप्ग्रेट होने में और यह रिसीवर रिस्टार्ट होगा तो यह अप्ग्रेट फूर टीवी नियूज मुकमा लेस्ट बैक अप होगी है दोस्तों यह बिल्कुल इजी था मैठट था अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दें और यह वीडियो दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि जिन दोस्तों को नहीं नहीं पता उनको भी पता चल जाए इजाज़त चाहता हूँ अल्ला हाफिस